ईमेल को आपने जान लिया है। आइए अब हम देखते हैं कि ईमेल से होने वाले लाभ कौन से हैं। अगर हम इसे समझें तो ईमेल से होने वाले लाभों में हम ये देख सकते हैं कि जो ईमेल है वो आधुनिक संचार की सबसे बहुत ही ज़्यादा हम कह सकते हैं तीव्र साधन है। मतलब वो तीव्र गति से जो है मैसेज का एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाती है। दूसरी चीज़ अगर हम देखें या दूसरा लाभ देखें हम इसका, तो ये सबसे सस्ता माध्यम है, है ना, इकोनॉमिकल है ये। तीसरी अगर चीज़ देखें तो इसमें हमेशा गोपनीयता बनी रहती है। क्यों? क्योंकि इसमें जो जिसकी मेल आईडी है उसको उसका पासवर्ड दिया जाता है, केवल वही अपने पासवर्ड के माध्यम से या उसका उपयोग करके अपने मेल का यूज़ कर सकता है। साथ ही साथ ये एक ही नहीं बल्कि एक के साथ कई अनेक व्यक्तियों को एक ही मेल भेजा जा सकता है। जब हम ग्रुप में काम करते हैं और मान लीजिए एक ऑर्डर निकला जिसे हमें क्या करना है, एक विभाग में या एक ही प्रकार के अधिकारियों के पास भेजना है, तो क्या क्या हम एक एक करके मेल सबको अलग-अलग करेंगे? अगर एक ही चीज़ भेजनी है, एक ही ड्राफ्ट है, एक ही मैसेज है तो नहीं। तो उसमें क्या होगा कि क्या हम अलग-अलग मेल आईडीज़ डालेंगे, मतलब अलग-अलग व्यक्तियों का जो एड्रेस रहता है जो कि एज ए मेल आईडी इसमें रहता है उसको डालेंगे और उसके बाद क्या करेंगे, हम उन अलग-अलग लोगों को वो मेल एक साथ भेज सकते हैं। ये बहुत ही विश्वसनीय होता है। यहाँ पर जो है आपकी बातों को लीक नहीं किया जा सकता या कोशिश की जाती है कि लीक ना हो। कोशिश क्या, यहाँ पे पूरा डेटा है, डेटा में कन्वर्ट होता है, आप जिसको मेल भेजेंगे वही मेल जाएगा और अगर विश्वसनीयता भंग होगी तो मेल नहीं करेगा, वो व्यक्ति करेगा जिसके पास आपने वो मेल भेजा है। दूसरी चीज़ ये जो है इसमें सबसे इम्पोर्टेंट रोल, समय सीमा, भौगोलिक दूरी, ये सबसे ये मुक्त रहता है। मतलब एक देश में बैठकर व्यक्ति दूसरे देश में मेल कर सकता है और मैसेज आदान प्रदान कर सकता है। इसमें हम बस एक ही डिसएडवांटेज इसमें हम पा सकते हैं कि अगर पुअर नेटवर्क कनेक्शन हो या पुअर डेटा कनेक्टिविटी हो तो यहाँ पर ये मेल काम नहीं करेगा। बाकी अगर प्रॉम्प्ट है, डेटा कनेक्टिविटी, इंटरनेट कनेक्शन सही है तो इस स्थिति में आपका ये मेल प्रॉपर काम करेगा। आगे हम बढ़ते हैं। अब संचार के साधन को जानने के बाद हमारा अगला टॉपिक है एज पर द सिलेबस, वो है भंडारण। आइए समझते हैं भंडारण क्या है। आपने देखा है आपके घरों में जो फ्रिज है, छोटा सा हम उदाहरण लेंगे, उसमें आपकी मम्मियाँ सब्जियाँ, फल सब क्या करते हैं, स्टोर करके रखते हैं। और उसको क्या करते हैं कि मान लीजिए एक हफ्ता चलाया या चार पाँच दिन चलाया, तो उन्होंने क्या किया, एक छोटे लेवल पे चीज़ों को स्टोर किया और फिर उसको चार पाँच दिन यूज़ किया। अगर थोड़ा सा बड़े लेवल पे जाते हैं, बहुत से घरों में आप देखेंगे कि चावल, गेहूँ साल भर का लेकर के साफ़ सुथरा करके उसमें दवाई डाल करके कि कीड़े ना लगे, उसको क्या करते हैं, अलग से स्टोर रूम में अच्छे से डब्बों में पैक करके रखते हैं कि साल भर ये अनाज जो है, जिसे हम दाल कहते हैं, चावल कहते हैं, गेहूँ कहते हैं, इनको हम साल भर उपयोग में लाएँ। ये हम अपने रोज़मर्रा के जीवन में अपने अपने घरों में देखते हैं। तो हम इस तरीके से अपने घर में भंडार करते हैं, हमारी मम्मियाँ करती हैं कि ये एक तो क्या होता है कि इकोनॉमिक होता है कि एक साथ खरीद लिया, कम रेट में मिल जाता है, और दूसरी चीज़ जब अपने पास व्यवस्थित चीज़ें हैं तो हम उसका रुक रुक कर इस्तेमाल करते रहते हैं। तो ये घर की बात हुई, छोटे लेवल पे हमने भंडारण समझा। अगर यही भंडारण और संग्रहण को हम व्यवसाय के रूप में देखें तो इसका कॉन्सेप्ट क्या होता है, आइए इसे एक स्टेटमेंट के माध्यम से जानने की कोशिश करते हैं। एक स्टेटमेंट जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो कहता है कि भंडार गृह माल में उत्पादन के समय अथवा उस समय जबकि उनकी आवश्यकता नहीं है, उनके उपभोग के समय पर सुरक्षित रहता है। सिंपल सी चीज़ है, भंडार गृह क्या है, जहाँ पर विभिन्न वस्तुओं को सुरक्षित रखा जाता है। हो सकता है वो रॉ मटेरियल यानी कच्चा माल भी हो, या हो सकता है वो फाइनल गुड या अंतिम उत्पाद भी हो। इसमें कई प्रकार की चीज़ें आती हैं, या तो आप अनाज को ले लो, या फलों को ले लो, या इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस को ले लो। इसके अलावा ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं, सब्जियों को ले लो, ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जिनको आप उदाहरण समझकर भंडार गृह में सुरक्षित रखा जाता है, ये जान सकते हैं। अगर आप एक छोटा सा उदाहरण देखें तो आम का ही हम सीज़न ले लेते हैं या मौसम देखें तो आम के गर्मी के मौसम में आता है। अब आम जो है एक सीजनल फल है, ठीक है, वो उस मौसम में आता है, लेकिन अब उस आम को जब पूरा वर्ल्ड वाइड या हम कह सकते हैं पूरे देश में वो आम किस तरीके से भेजे जाते हैं। आपने सुना होगा कि दूसरे स्टेट के आम हैं, वहाँ के आम बहुत अच्छे रहते हैं, आमों की भी कई वैरायटीज़ होती है। तो वो आम एक स्टेट से दूसरे स्टेट कैसे आते हैं? ट्रांसपोर्टेशन के माध्यम से आते हैं, बिल्कुल सही है, लेकिन उनका भंडारण भी तो ज़रूरी है, सही तरीके से उसकी रखरखाव भी तो ज़रूरी है, नहीं तो अगर वो सड़ गए या ख़राब हो गए तो फिर उससे नुकसान होगा। तो यहाँ पे जो मदद करता है वो भंडार गृह मदद करते हैं। वो क्या करते हैं कि इन वस्तुओं को, चाहे वो कच्चा माल हो, चाहे वो अंतिम उत्पाद हो, या ऐसे बहुत से उत्पाद हो जिनको उस समय उपयोग न किया जा सकता हो, उनकी उपयोगिता बाद में आने वाले समय में हो, उन्हें सुरक्षित रूप में रखें ताकि आगे आने वाले समय में उनका इस्तेमाल किया जा सके। तो ये कार्य करने में, में कौन मदद करता है? ये भंडार गृह करते हैं।
इसको भंडारण को अगर हम इसकी मीनिंग को अच्छे शब्दों में समझें या उसके अर्थ को अच्छे शब्दों में समझें तो हमें इस तरीके से कह सकते हैं कि भंडारण जो है इसके विशेष रूप से इसलिए निर्मित किए जाते हैं, यहाँ पर कच्चा माल, अर्धनिर्मित माल, साथ ही साथ निर्मित माल उस समय तक सुरक्षित रहता है जब तक कि माल के स्वामी द्वारा उसकी मांग नहीं की जाती और जब तक कि उन वस्तुओं की आवश्यकता नहीं लगती कि मार्केट में उन वस्तुओं की आवश्यकता है। तो ये भंडारण का एक अर्थ हो गया। आइए हम इन्हें दो परिभाषाओं के माध्यम से जानते हैं कि भंडारण क्या है। पहली परिभाषा जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो कहती है, भंडार गृह से आशय एक ऐसे स्थान से है जहाँ पर कच्चे अथवा निर्मित माल को क्या कहते हैं, भारी विक्रय हेतु सुरक्षित रखा जाता है। इसके बाद दूसरी परिभाषा देखते हैं, भंडारगृह देशी तथा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से संबंधित माल के संग्रह के लिए नियमित रूप से निर्मित भवन बनाता है। सिंपल से अगर हम इसके निष्कर्ष को समझें तो ये एक बहुत बड़े-बड़े भवन होते हैं जहाँ पर क्या किया जाता है, इस तरीके का वातावरण बनाया जाता है कि जिस तरह की वस्तुओं को उसमें रखना है सुरक्षित, उस तरह का टेम्परेचर भी उनको दिया जा सके, उस तरह का वातावरण उनको उपलब्ध कराया जा सके। जिसे जिन वस्तुओं को ठंडे की आवश्यकता है उन वस्तुओं को ठंड में रखना, जिन वस्तुओं को बारिश पानी से बचाने की मात्र आवश्यकता है, केवल एक भंडार गृह की आवश्यकता है, उन वस्तुओं को वैसे भंडार गृह उपलब्ध कराए जाते हैं। कुल मिलाकर के भंडार गृह वैसे इस तरह के भवन होते हैं या बड़े-बड़े भवन होते हैं जहाँ पर जो है कच्चे माल को, अर्धनिर्मित माल को या ऐसे माल जिनकी भावी आवश्यकता भविष्य में पड़ सकती है उनको सुरक्षित रखा जाता है और समय आने पर उनको क्या कर दिया जाता है, उनके मालिक को सौंप दिया जाता है सुरक्षित रूप से जब वो मालिक मांग करता है। इस तरीके से हमने भंडारण को समझ लिया है। अब हम देखते हैं कि भंडारण की आवश्यकता क्यों है, उन्हें हम कुछ बिंदुओं के माध्यम से जानेंगे और वे बिंदु कुछ इस प्रकार है जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। पहला बिंदु कहता है कि मौसमी उपभोग की वस्तुओं में, अब बच्चों सिंपल सी चीज़ें हैं, कुछ वस्तुएँ ऐसी होती हैं जिनका वर्ष भर उत्पादन चलता है, ठीक है, लेकिन उनका इस्तेमाल या उपभोग विशेष सीज़न या मौसम में किया जाता है। एक एग्जाम्पल हम ले सकते हैं जैसे ऊन, ऊन का उत्पादन चलता रहता है लेकिन ऊन की आवश्यकता या ऊनी कपड़ों की आवश्यकता कब पड़ती है हमें?
ठंड में पड़ती है तो भंडार गृह वहाँ भी काम आते हैं। इसी तरह हम इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस में हम एसी ले लेते हैं या टीवी ले लेते हैं या कंप्यूटर ले लेते हैं या ऐसे डिफरेंट इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स रहते हैं या मोबाइल ले लेते हैं, ठीक है। मोबाइल तो बहुत ही छोटा गैजेट हुआ, टीवी, फ्रिज, इन सबको क्या है, साल भर इसका उत्पादन चलता है, कभी इनका उत्पादन रुकता नहीं। तो इस स्थिति में क्या होता है, क्योंकि अब जब एसी की बात करें तो एसी जो है साल भर नहीं चलता, गर्मियों में चलता है, है ना। जब गर्मी बढ़ती है तब चलता है, यूज़ करते हैं, तब गर्मियों में इनकी आवश्यकता होती है और उस समय इनका विक्रय बहुत तेज़ से शुरू होता है या बहुत तेज़ हो जाता है। तब तक क्या करना पड़ता है, इन एसी को भंडार गृह में अच्छी तरीके से रखा जाता है कि इन फ्यूचर गर्मियों में इनकी आवश्यकता होगी, उस समय इसके स्टॉक की कमी ना हो जाए। तो पहला बिंदु इस तरीके से स्पष्ट होता है। दूसरा बिंदु कहता है कि मौसमी उत्पादन की वस्तुएं, जैसे कि आप उदाहरण के लिए ले सकते हैं गेहूं, चावल, दाल, ये जो चीज़ें हैं आपको मौसम में ही मिलेंगी। इनका उत्पादन क्या है, पूरे देश में होता है। अब इतनी बड़ी मात्रा में जब इनका उत्पादन हो रहा है और मौसमी उत्पादन है, तो अगर इनको सुरक्षित नहीं रखा जाएगा तो पूरे वर्ष भर पूरे देश में, साथ ही साथ देश के बाहर भी जब हम निर्यात करते हैं तो वहाँ कैसे कर पाएंगे हम ये सब कार्य। तो इनके लिए भी भंडार गृह की आवश्यकता होती है, क्योंकि जब ये वस्तुएं उत्पादित की जाती हैं तो बड़ी मात्रा में उत्पादित की जाती हैं, फिर उन्हें भंडार गृह में स्टोर करके रखा जाता है, सुरक्षित रखा जाता है, ताकि समय-समय पर इसका हम उपयोग कर सकें। आगे बढ़ते हैं अगले बिंदु की ओर। अगला बिंदु कहता है कि भावी मांग हेतु उत्पादन। जैसे कि मैंने आपको बताया एसी का, उसी तरीके से आप अन्य उदाहरण भी ले सकते हैं कि इन फ्यूचर या भविष्य में इसकी भावी मांग हो सकती है किसी वस्तु की, तो उसके लिए उसे सुरक्षित करके रखना। तो इन वस्तुओं के लिए भी भावी मांग हेतु भी क्या करना पड़ता है, भंडारण का कार्य करना पड़ता है, स्टॉक मेंटेन करना पड़ता है। इन केस अगर स्टॉक ख़त्म हो गया तो वही चीज़ें क्या होती हैं, महंगी मिलने लगती है ना। आपने अक्सर सुना होगा कि कुछ वस्तुएं महंगी हो गई बहुत ज़्यादा, क्योंकि उनका भंडारण प्रॉपर नहीं हो पाया था। तो इन्हीं समस्याओं से बचने के लिए कि भविष्य में भावी मांग जैसी जो है परिस्थिति उत्पन्न हो सकती है, इसके लिए भी भंडार गृह की आवश्यकता पड़ती है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला बिंदु, वो है मध्यस्थों द्वारा वस्तुओं का वितरण। अब आपने देखा है कि वस्तुएं जो है मान लीजिए मैन्युफैक्चरिंग यूनिट से निकली, तो वो क्या सीधे आप तक पहुंच जाती है? नहीं, उन वस्तुओं को लाने का कार्य कौन करता है? पहले थोक विक्रेता करता है, और थोक विक्रेता से कौन करते हैं?
ये फुटकर विक्रेता करते हैं और उसके बाद जा कर के वो वस्तुएँ उपभोक्ताओं तक पहुँचती हैं, ठीक है। तो ये इसका पाथ हुआ। तो ये जो थोक विक्रेता और फुटकर विक्रेता होते हैं, ये बहुत ही, ये ही वो मध्यस्थ होते हैं जो अपना विशेष योगदान देते हैं। लेकिन ये भी तभी कार्य कर सकते हैं कि जब इनको भंडार गृह की फैसिलिटी मिले या उनके पास भंडार गृह में वस्तुएँ उपलब्ध हों, ठीक है। तो यहाँ पे मध्यस्थों द्वारा वस्तुओं के वितरण को भी हम इस बिंदु को इस उदाहरण से समझ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला बिंदु कहता है कच्चे माल के संग्रह में योगदान। सिंपल सी चीज़ है, रॉ मटेरियल, ठीक है। रॉ मटेरियल हमने इकट्ठा करके क्यों रखना है? क्योंकि इन फ्यूचर हमें उसे फाइनल गुड में या अंतिम उत्पाद बनाने में हमें उस, उसका ही उपयोग करना है। अब अगर हमें कच्चा माल कम पड़ गया तो क्या होगा, हमें, हम अंतिम उत्पाद नहीं बना पाएंगे, मैन्युफैक्चरर जो है अंतिम उत्पाद या फाइनल गुड नहीं बना पाएगा। इससे क्या होगा, कस्टमर का तो डिमांड बढ़ रहा है, है ना, कस्टमर की नीड या डिमांड आवश्यकता बढ़ रही है, लेकिन उसकी डिमांड अगर सेटिस्फाई नहीं होगी तो वहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग प्लांट या वो ब्रांड जो इस कंपनी या उस माल को बेच रहा है वो क्या हो जाएगा, उसका जो एक ब्रांड इमेज है वो ख़राब हो जाएगा। साथ ही साथ बाज़ार में उस वस्तु की कमी हो जाएगी और वो वस्तु क्या होगी, अधिक दामों में मिलेगी। इसीलिए क्या करना ज़रूरी है, कच्चे माल को सही समय पर भंडार गृह में सुरक्षित रखना या उसका भंडारण करना ज़रूरी है। अगला बिंदु कहता है कीमतों को स्थिर बनाए रखना। कीमतों को स्थिर बनाए रखना, जैसे मैंने बताया कि कीमतों को स्थिर बनाए रखने में भी भंडारण का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है, क्योंकि जब वस्तुएं सुरक्षित रहती हैं, वस्तुएं उचित मात्रा में उपलब्ध रहती हैं, तो वस्तुओं की जो कीमत होती है, जो मार्केट रेट चल रहा है उस हिसाब से चलती रहती है। और जैसे ही वस्तुओं की कमी हो जाती है तो क्या होता है, मार्केट रेट बढ़ जाता है उनका, उनकी कीमतें बढ़ जाती हैं। अक्सर आप सुनते हैं ना कि प्याज की कीमतें बढ़ गई हैं। कई बार ये कालाबाजारी भी होती है, लेकिन ये एग्जाम्पल को आप लैक ऑफ वेयर हाउसिंग के तहत भी सम-, सम-, समझ सकते हैं कि या वहाँ पे प्रॉपर भंडारण नहीं हो पाया इसीलिए उसका रेट बढ़ गया, इस उदाहरण से भी समझ सकते हैं। ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं और अगला बिंदु देखते हैं। अगला बिंदु कहता है कि वस्तुओं की किस्म में सुधार करना। अब बहुत सी वस्तुएं ऐसी होती हैं जो कि प्रॉपर निर्मित नहीं होती, उनको फ्यूचर के लिए रख दिया जाता है, एज ए रॉ मटेरियल हम कह सकते हैं यूज़ करते हैं या कच्चे माल की तरह, और उनमें बाद में सुधार कार्य करके फिर उन्हें क्या किया जाता है, बेचा जाता है। ऐसा हम एक अच्छे उदाहरण से देख सकते हैं। ऐसे बहुत से इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस आते हैं, या हम एसी का ही उदाहरण ले लें या फ्रिज का ही ले लें। अब ट्रांसपोर्टेशन के दौरान क्या हुआ कि उसमें धक्का लग गया, या हम दोचे, बहुत ही कॉमन शब्द है जो आप लोग यूज़ करते हैं, झटका लग गया कि इस वजह से, तो उसके ऊपर की जो शीट है उसमें थोड़ा सा वो तिरछा हो गया या लाइनें आ गई, तो वो क्या होते हैं, कस्टमर्स उनको ख़रीदते नहीं। अब उनका भी भंडारण करना ज़रूरी है। अब क्योंकि वो उसकी जो प्रॉपर वैरायटी थी, या हम कह सकते हैं जो फ्रिज परफेक्ट होना चाहिए था वो परफेक्ट ना होकर के उसमें थोड़े दाग लग गए, धब्बे लग गए या निशान आ गए, तो क्या किया जाएगा, उनको फिर से भंडारण किया जाएगा, फिर से उनको क्या किया जाएगा, ठीक किया जाएगा, उनकी पॉलिशिंग की जाएगी और ठीक किया जाएगा और उसके बाद फिर से उसको मार्केट में लाया जाएगा। तो इसलिए भी, इन कारणों से भी, यानी वस्तुओं की किस्म में सुधार करने के लिए भी इन भंडार गृहों की आवश्यकता पड़ती है। तो बच्चों इस तरीके से आपने भंडारण को जाना है और भंडारण की आवश्यकता क्यों है, what is the need of warehousing, इसको भी जाना है। अब हम देखते हैं कि भंडारण के कार्य या लाभ क्या हैं। ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं तो अगर हम भंडारण के कार्यों को देखें तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो कुछ इस प्रकार है। पहला कार्य है उसका माल का संग्रह करना। जैसे कि हमने अभी तक चर्चा की है बच्चों की भंडारण का मुख्य कार्य क्या है कि वस्तुओं को संग्रहित करके रखना ताकि आगे आने वाले समय में हम क्या कर सकें, इसका उपयोग कर सकें और क्या ना हो, इसकी कमी ना हो। तो जैसे कि आप बहुत अच्छे उदाहरण से समझ सकते हैं कि फल हुए, सब्जियां हुई, इसके अलावा मक्खन हुए, आइसक्रीम्स हुई, इन सब चीज़ों को कहाँ रखा जाता है, कोल्ड स्टोरेज में, ताकि ये चीज़ें बहुत दिनों तक सुरक्षित रहें और ये ख़राब ना हो। ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं अगले लाभ की ओर। वो कहता है कि वस्तुओं की सुरक्षा। अब जैसे कि आप जानते हैं अगर वस्तुएं बाहर खुले आसमान के नीचे रहेंगी तो उनको किन किन चीज़ों से खतरा है, पानी गिर सकता है, यानी वर्षा हो सकती है, सूर्य के प्रकाश से या नमी सीलन से या कीड़ों मकोड़ों से, मतलब कीटों से भी हम कह सकते हैं, या आग लगने से भी इनको खतरा हो सकता है। तो बच्चों इनको बचाने के लिए भी भंडार गृह निर्मित किए जाते हैं। अगर हम देखें तो जो वस्तुएं जल्दी खराब हो जाती हैं, जिसे हम शीघ्र नाशवान वस्तुएं भी कहते हैं, उन वस्तुओं को हम किसमें रखते हैं, कोल्ड स्टोरेज में, जिसे हम हिंदी में किसे क्या कहते हैं, ठंडे भंडार गृह। ठीक है, और वे वस्तुएं जिनमें आग लगने की संभावना ज़्यादा होती है, जिसे हम प्रज्वलनशील वस्तुएं कहते हैं या इंग्लिश में हम इनफ्लेमेबल प्रोडक्ट्स कहते हैं, उन वस्तुओं को अग्नि से सुरक्षित ऐसे भंडार गृह बनाए जाते हैं जहां उन्हें रखा जाए।
अब मैंने कोल्ड स्टोरेज में तो बता दिया आपको कौन सी वस्तुएँ रखती हैं। क्या बताया मैंने? अंडे रखे जाते हैं, फल, दूध, दही, साथ ही साथ मक्खन, सब्जियाँ, ये सब जो है कोल्ड स्टोरेज में रखी जाती हैं। अब लेकिन हम प्रज्वलनशील की बात करें तो आप कौन से उदाहरण ले सकते हैं इसमें? मैच बॉक्स ले सकते हैं, अगरबत्ती भी ले सकते हैं, और भी ऐसी कई चीज़ें होती हैं जो प्रज्वलनशील होती हैं जिनको सुरक्षित रखा जाना है, उनके लिए ऐसे भंडार गृह बनाए जाते हैं। आगे हम बढ़ते हैं और अगला बिंदु देखते हैं। अगला बिंदु कहता है उपयोगिता का सृजन करना। अब उपयोगिता का किस प्रकार से सृजन किया जाएगा बताइए। ठीक, आप ठीक समझ रहे हैं। उपयोगिता का सृजन करना मतलब भविष्य में जब क्या होता है, वस्तुओं की कमी हो जाती है तो वस्तुएं हमें ऊंचे दाम में मिलने लग जाती हैं। तो इस समस्या के निवारण के लिए ही ये बिंदु सामने आता है, जहाँ पर हम रूप उपयोगिता की बात करते हैं, समय उपयोगिता की बात करते हैं, स्थान उपयोगिता की बात करते हैं, स्वामित्व उपयोगिता की बात करते हैं और इन उपयोगिताओं के माध्यम से हम भंडारण का कार्य करते हैं। हम इसमें चावल, गेहूं जैसे अनाज हैं उनको उदाहरणतः सम्मिलित कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसका अगला लाभ क्या है। अगला लाभ कहता है मांग तथा पूर्ति का संतुलन बनाए रखना। सिंपल सी चीज़ है, डिमांड एंड सप्लाई। जितनी मांग होगी उतना ही सप्लाई करना है, ठीक से। मांग से अधिक सप्लाई भी नहीं करना है और ऐसी वस्तुओं को कमी भी नहीं होने जाना है कि डिमांड बढ़ गई लेकिन सप्लाई के लिए स्टॉक नहीं है। तो इन दोनों में समरूपता बनाए रखने के लिए या संतुलन बनाए रखने का काम भी कौन करता है? भंडार गृह या भंडारण के दौरान किया जाता है। अगला लाभ देखें तो अगला लाभ कहता है कि वस्तुओं की कीमतों में स्थिरता बनाए रखना, ठीक है। अब जैसे कि मैंने आपको एक उदाहरण दिया था कि अक्सर आप देखते हैं कुछ वस्तुओं की कीमतें बढ़ गई हैं। मान लीजिए हम प्याज की कीमतों में ही ले लें तो वस्तुओं की कीमतें क्यों बढ़ जाती हैं कि वो या तो उनका स्टॉक कम हो जाता है या स्टॉक में रहने के बाद भी वो ख़राब हो जाती है, मतलब प्रॉपर उनको भंडारण की सुविधा नहीं मिल पाती। तो इस स्थिति में क्या होता है, वस्तुओं की कीमतें बढ़ जाती हैं। तो इस समस्या से बचने के लिए और वस्तुओं की कीमतों में स्थिरता बनाए रखने के लिए भी भंडार गृहों की आवश्यकता होती है। ये भी उसका एक लाभ है। अगला लाभ है जोखिम सहन करना। अब क्या होता है इसमें, जब भी कोई व्यक्ति जिनकी वस्तु है या अपने माल को भंडार गृह में रखता है तो वह क्या करता है, एक अनुबंध बनवाता है, कॉन्ट्रैक्ट हम जिसे कहते हैं। इसे हम निक्षेप का अनुबंध भी कहते हैं जो उस समय लागू होता है। इसमें जो भंडार गृह का मालिक है वो क्या करता है, इस अनुबंध के तहत वो जोखिम जो है वहन करता है। कैसे वहन करेगा? अब उसने उस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर क्या किया कि कॉन्ट्रैक्ट साइन किया कि आपका जो वस्तु है, आपकी जो भी वस्तु आप हमारे भंडार गृह में दे रहे हो, हमारे भंडार गृह के अनुसार हम उसको सुरक्षित रखेंगे। जब आपको आवश्यकता होगी हम उसको उसी स्थिति में आपको वापस करेंगे। इन केस अगर उसमें चोरी हो जाती है या वो ख़राब हो जाती है तो उतने समय का जो चार्जेस जो उस व्यक्ति को जिसका माल है उसे भंडार गृह के स्वामी को देना था, वो तभी देगा जब उसे सही वस्तु दोबारा प्राप्त होगी, जब उसकी आवश्यकता है, नहीं तो वो उसको वो पैसा नहीं देगा। या उसे इसके बदले और क्या कर सकता है कि जोखिम सहन करवा सकता है, मतलब बदले में भी वो उससे पैसे ले लेगा। तो इन स्थितियों से जो है बचने के लिए ऐसे भंडार गृह निर्मित किए जाते हैं कि कम से कम जोखिम का वहन करना पड़े। इसमें भी भंडार गृह का बहुत ही इम्पोर्टेंट या मुख्य कार्य ये होता है, या इसे हम लाभ के रूप में देख सकते हैं। अगला जो कार्य या लाभ है वो है वित्त प्रबंध की सुविधा। जैसे कि मैंने आपको बैंकिंग में सिंपली बताया था कि जो है वेयर हाउसिंग क्या कर सकते हैं, अपने रखे हुए माल को क्या ज़मानत के तौर पर क्या कर सकते हैं, रख सकते हैं और बैंक से एक लोन निकाल सकते हैं। यही कॉन्सेप्ट यहाँ पे बताता है कि अगर किसी भंडार गृह के मालिक को वित्त की आवश्यकता है तो वह अपने भंडार गृह में उपलब्ध माल को क्या कर सकता है, ज़मानत के तौर पर बैंक को दे सकता है। वो उसी भंडार गृह में रहेगी, लेकिन वो ज़मानत के तौर पर उस पर सारे कागजी कार्रवाई की जाएगी और वो बैंक के अधीन हो जाएगी। जैसे ही वो भंडार गृह का मालिक उस रकम को वापस करता है ब्याज के साथ, बैंक उसे क्या करती है, मुक्त कर देती है ऋण से। तो ऋण लेने के लिए भी ये भंडार गृह मदद करते हैं भंडार गृह के मालिकों को। आगे जो अंतिम लाभ कहता है वो अंतिम लाभ ये है कि श्रेणी बंधन तथा पैकेजिंग करना। अब इसमें क्या होता है कि वस्तुएँ जब निर्मित होती हैं बहुत बड़ी मात्रा में तो वो आ जाती है भंडार गृह में। अब वहाँ पे उनका पैकेजिंग, प्रॉपर पैकेजिंग और इसके बाद श्रेणी बंधन होकर के वो ट्रांसपोर्ट के लिए जाना है तो ट्रांसपोर्ट कर दी जाती हैं, या अगर उनको फिर से व्यवस्थित रखना है तो उनको फिर से कहाँ रखा जाता है, उन भंडार गृह में रखा जाता है। अब पैकेजिंग कैसे होगी, मान लीजिए आप कह सकते हैं कि हम पाउडर के डब्बों को ही ले लें, उनका निर्माण हो गया, ठीक है। अब एक एक पाउडर के डब्बे तो हर जगह नहीं जाएँगे, उनको क्या किया जाता है, उनको ऐसे पैकेट्स बनाए जाते हैं या ऐसे बड़े बड़े कार्टून्स में भर के एक साथ रखा जाता है कि एक बड़ी मात्रा में उसका स्टॉक एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाया जा सके। तो इस तरह की पैकेजिंग और श्रेणी बंधन का कार्य करके क्या किया जाता है, उन वस्तुओं को भंडार गृह में सुरक्षित रखा जाता है। तो बच्चों इस तरीके से आपने ये भंडार गृह के लाभों को जाना है। अब भंडार गृह के लाभ को जानने के बाद आइए हम देखते हैं कि भंडार गृह के प्रकार क्या हैं, यह कितने प्रकार के होते हैं। पहला जो प्रकार देख रहे हैं वो है निजी भंडारण। नाम से ही स्पष्ट है कि यहाँ पे जो मालिक होगा या स्वामित्व होगा वो निजी भंडारी होगा। मतलब इस भंडार गृह का स्वामी कौन होगा, एक निजी व्यापारी या निजी व्यक्ति होगा। अब ये जो होते हैं बड़े-बड़े भंडार गृह होते हैं और इन्हें इम्पॉर्टेंटली मतलब मुख्यतः इसमें बड़े थोक व्यापारी और बड़े निर्माता जो है इनका उपयोग करते हैं, है ना। मैन्युफैक्चरर की बात कर रहे हैं हम, बड़े निर्माता यानी बड़े मैन्युफैक्चरर और थोक व्यापारी इनका निर्माण करते हैं। इसीलिए जो है ये जो होते हैं निजी भंडार गृह एक तो बहुत कॉस्टली होते हैं क्योंकि ये बहुत बड़े एरिया में रहते हैं तो उनका खर्च भी बहुत आता है, तो ये जो होते हैं संख्या में कम होते हैं, ठीक है, बहुत नहीं संख्या में पाए जाते। बहुत बड़े-बड़े लोगों के लिए, बहुत बड़े व्यापारियों के लिए थोक व्यापारी हम कह सकते हैं। साथ ही साथ बड़े निर्माताओं यानी जो बहुत बड़े मैन्युफैक्चरर्स हैं उनके लिए ये उपयोग में आते हैं और इनका स्वामित्व जो है निजी व्यक्तियों के हाथ में होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला जो है वो है सार्वजनिक भंडारण, यानी सिंपल सा नाम से स्पष्ट है कि ये जो होता है इनका स्वामित्व जो होता है निजी भी हो सकता है, सरकारी भी हो सकता है और सहकारी भी हो सकता है, ठीक है। और ये जो सार्वजनिक भंडारण होते हैं या भंडार गृह होते हैं ये बड़े-बड़े शहरों में पाए जाते हैं। यहाँ पर जो है जो शासकीय लोग नहीं भी हैं तो छोटे व्यापारी भी या बहुत बड़े व्यापारी नहीं हैं तो ऐसे व्यापारी भी अपनी वस्तुओं का भंडारण कर सकते हैं। मतलब हर प्रकार के व्यापारी जो अपने वस्तुओं का भंडारण करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अब इसे हम नेक्स्ट देखते हैं तो अगला जो भंडारण है वो है सरकारी भंडारण। सरकारी भंडारण में क्या होता है, सरकार ये जो स्वामित्व की बात करते हैं अगर हम, तो सरकार, केंद्र सरकार, राज्य सरकार और अर्ध सरकारी संस्थाओं के हाथ में इनका जो होता है, इनका स्वामित्व होता है। अगर हम देखें तो इसमें नगर पालिकाएँ, महानगर पालिकाएँ और जिला परिषद द्वारा इस तरह के भंडार गृह का निर्माण किया जाता है और इनका जो नियंत्रण होता है वो शासन के हाथ में या सरकार के हाथ में होता है। अगर हम देखें तो ये भी दो प्रकार के होते हैं। पहला प्रकार होता है सरकारी पदार्थ जिनमें रखे जाते हैं और दूसरा पदार्थ होता है जनता द्वारा भी माल रखा जाता है। ठीक है, तो सरकारी पदार्थ जहाँ रखे जाते हैं मतलब जो उन माल को भंडार गृह में रखा जाएगा जो कि सरकारी होंगे। और दूसरा जो कह रहा है जनता द्वारा भी माल रखा जाता है, सिंपल कि यहाँ पे आम आदमी भी अपने जो माल का स्टॉक है उसको वेयर हाउसेस में रख सकता है या भंडार गृह में रखकर सुरक्षित रख सकता है। तो इस तरीके से आपने जो तीसरा प्रकार है वो देखा। चौथा प्रकार कहता है कि बंधक भंडारण। जैसे कि नाम से स्पष्ट है, ये भंडार वे भंडार होते हैं जहाँ पर सरकार को उनके यहाँ भंडार में रखे माल पर आबकारी या आयात कर देने के लिए रखा जाता है। ठीक है, अब जो व्यापारी अपने माल को या अपनी वस्तुओं को चाहते हैं कि उन भंडार गृह से वापस ले लें तो उन्हें क्या करना पड़ेगा, उस कर को, चाहे वो आबकारी कर हो या आयात कर हो, उनको चुकाएंगे। उसके बाद ही इस तरह के यानी बंधक भंडार गृह से अपनी वस्तुओं को बाहर निकाल सकते हैं। अगला जो है वो है शीत भंडार गृह। शीत भंडार गृह क्या होता है? जैसे कि मैंने बताया कोल्ड स्टोरेज, कि लंबे समय तक वस्तुओं को सुरक्षित रखने के लिए इन जो है भंडार गृहों का इस्तेमाल किया जाता है। और मौसमी वस्तुएं जिन्हें मौसम में जिनका उत्पादन होता है, साथ ही साथ ऐसी वस्तुएं जिनको बनाया, बना के रख दिया जाता है लेकिन उनको इन फ्यूचर या भविष्य में इस्तेमाल करना है, ऐसी वस्तुओं के लिए शीत भंडार गृह का उपयोग किया जाता है। इनमें मैंने आपको उदाहरण बताए थे, फल, मक्खन, अंडे, दूध, सब्जियां। तो इस तरीके जो वस्तुएं हैं उन वस्तुओं को जो कहाँ भंडार किया जाता है, उन वस्तुओं का जो भंडारण है वो शीत भंडार गृह में किया जाता है। अब अगर हम अन्य भंडारण की बात करें, जो इसका अंतिम प्रकार है वो एक कहता है विशेष वस्तु के भंडार गृह, जैसे इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस कह सकते हैं, इसमें और भी कई चीज़ें आती हैं। फिर आती है संस्थाओं के भंडार गृह, जो खुद मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है जो अपने भंडार गृह बनाते हैं वो, रेलवे भंडार गृह जिसे आप बहुत अच्छे से जानते हैं, और वेयर हाउसिंग निगम के भंडार गृह। तो इस प्रकार बच्चों हमने व्यावसायिक सेवाओं के पहले भाग में बीमा को जाना, साथ ही बैंकिंग सर्विसेज को जाना, और इस दूसरे भाग में हमने संदेश वाहन को जाना और भंडारण को जाना। आशा है आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। धन्यवाद।